नमस्कार, आप देख रहे हैं Online News Bharat और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। दोस्तों, कैमरा और मोदी जी, इन दोनों का एक अटूट रिश्ता है। मोदी जी जहां जाते हैं उनके साथ वहीं कैमरे की फौज साथ साथ चलती है, फिर चाहे वो अपनी माँ हीराबेन के सौवें जन्मदिन पर ही क्यों ना जा रहे हों। कैमरा और मोदी जी का एक खास रिश्ता है जो समय समय पर सामने भी आता रहता है। कैमरे के लिए मोदी जी का प्यार एक बार फिर से सामने आया है। मोदी जी का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है जिसमें लोगों का कहना है कि मोदी जी फोटो खिंचवाने के लिए, अच्छा वीडियो बनवाने के लिए जद्दोजहद करते दिख रहे हैं। एक छोटा सा वीडियो है, दिखाएंगे आपको, लेकिन उससे पहले दोस्तों ये समझना जरूरी है कि अगर मोदी जी फोटो सेशन कराते हैं तो उस पर लोग नाराज क्यों हो रहे हैं, क्यों उनके चटकारे लिए जा रहे हैं? वो इसलिए लिए जा रहे हैं, लोग इसलिए नाराज हो रहे हैं क्योंकि देश में जो इस वक्त माहौल है, जो हालात हैं, जिस तरह से देश के नौजवान सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकारी संपत्ति को नष्ट कर रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं, तोड़फोड़ कर रहे हैं, जिस तरह से लगातार युवा अग्निपथ योजना का विरोध कर रहे हैं, उन सब के बीच पीएम मोदी के फोटो सेशन वाले इस तरह के वीडियो वायरल होना ये सवाल खड़ा करता है कि क्या पीएम मोदी देश के हालातों से वाकिफ नहीं है? क्या इस तरह के माहौल में फोटो सेशन कराना जरूरी है या युवाओं की मन की बात सुनना जरूरी है? मोदी जी के इस नए वीडियो को लेकर ट्विटर यूजर किस तरह से चटकारे ले रहे हैं, सबसे पहले आपको ये बताएंगे। सबसे पहले बॉलीवुड एक्टर प्रकाश राज का ये ट्वीट देखिए। प्रकाश राज मोदी जी के वीडियो को ट्वीट करते हुए कहते हैं, जब कैमरा एंगल की बात आती है, क्या कोई हमारे सर्वोच्च अभिनेता निर्देशक को हरा सकता है? हैशटैग जस्ट आस्किंग, मतलब बस पूछ रहा हूं। मोदी जी के फोटो सेशन वाले वायरल वीडियो पर वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने भी आ, कुछ इसी तरीके से तंज कसा। प्रशांत भूषण कहते हैं, हटो, कुछ काम नहीं है क्या, कैमरे के सामने आने लगते हो, दिखता नहीं, मैं फोटो आसन में हूं। मोदी जी के वीडियो को ट्वीट करते हुए अशोक साहनी कहते हैं, किसी बॉलीवुड डायरेक्टर से कम नहीं है इंडियाज डियर लीडर, यानी कि भारत के प्रिय नेता किसी बॉलीवुड डायरेक्टर से कम नहीं है। पत्रकार विनोद कापरी भी इस वीडियो को रीट्वीट करते हुए कहते हैं, कोई बताएगा ये क्या हो रहा है, ये सब क्या चल रहा है? अब ये वायरल वीडियो देखिए, वीडियो बहुत छोटा सा है। वीडियो में मोदी जी फोटो सेशन के लिए मेहनत कर रहे हैं क्योंकि जिस तरह वो तीन कैमरों के सामने, जो कि अलग-अलग एंगल पर कैमरे खड़े हैं, उनके सामने मोदी जी एक शख्स खड़ा है सामने, उसको पीछे करते हैं, उसको हाथ से इशारा करते हैं पीछे होने का। जब वो पीछे जा, जाता है, जो जिस शख्स को वो इशारा कर रहे हैं, जब वो शख्स पीछे जाता है तब मोदी जी आगे कदम बढ़ाते हैं और उसके बाद जो है ये पूरा वीडियो उसी पर आधारित है, उसी पर ये वीडियो दिखाया गया है, जिस पर लोगों का कहना है कि मोदी जी ये सब अपनी बेहतर फोटो खिंचवाने के लिए, बढ़िया वीडियो बनवाने के लिए कर रहे हैं। अब आप ये वीडियो देखिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर शुरू से आरोप लगते आए हैं कि वो कैमरा प्रेमी हैं, कैमरा जीवी हैं, वो कैमरे में सबसे आगे रहना चाहते हैं ताकि उनका चेहरा अच्छे से कैप, कैप्चर हो सके। और हाल ही में उनका एक और वीडियो वायरल होना जिसमें वो शख्स से पीछे हटने को कह रहे हैं, जो हमने आपको भी दिखाया, दिखाया। वो शख्स से पीछे हटने को कह रहे हैं और शख्स को पीछे क्यों हटा रहे हैं, परफेक्ट फोटो खिंचवाने के लिए हटा रहे हैं या फिर कोई और बात है, ये तो नहीं पता। लेकिन जो ट्विटर यूजर हैं वो यही कह रहे हैं कि मोदी जी अपनी परफेक्ट फोटो, परफेक्ट वीडियो बनवाने के लिए शख्स को कैमरे के सामने से हटने के लिए कह रहे हैं, उसको पीछे होने के लिए कह रहे हैं और उसके बाद वो आगे आते हैं। तो इस वायरल वीडियो में भी मोदी जी का कैमरे के लिए प्यार साफ-साफ दिखाई दे रहा है। एक और कुछ इसी तरह का वीडियो पहले भी वायरल हुआ था, आपको याद होगा, जिसमें मोदी जी डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवांका ट्रंप के साथ नजर आए थे। उस दौरान उनके सामने एक शख्स आकर खड़ा हो जाता है और वो वहां से हटने के लिए कह देते हैं, क्योंकि जो जिस जगह वो शख्स आकर खड़ा होता है वहां पर कैमरा होता है। तो जब वो शख्स वहां पर आकर खड़ा हो जाता है तो कैमरे में जो है मोदी जी पूरी तरीके से नहीं दिखाई देते, जो कि वीडियो में भी दिख रहा होगा आपको। तो इसलिए मोदी जी उसको वहां से हटा देते हैं। ये वीडियो 2017 का बताया जा रहा है। आपको याद होगा कि हैदराबाद में एक ग्लोबल एंटरप्रेन्योर समिट हुआ था जिसमें मोदी और इवांका ट्रंप दोनों शामिल हुए थे। तभी कई मीडिया वालों ने दोनों की तस्वीरें कैप्चर करने की कोशिश की थी। साथ में इस दौरान वीडियो में देखा जा सकता है कि मोदी और इवांका को जो टूर गाइड होता है वो ऐतिहासिक चीज़ों के बारे में जानकारियां दे रहा होता है। इवांका उसकी बातें ध्यान से सुन रही होती हैं, लेकिन पीएम की नज़रें जो होती हैं वो कैमरे पर होती हैं और उसी वक्त अचानक जो है एक शख्स को वो इशारा करके अपने बगल में आने को कहते हैं, जो कि कैमरे के सामने आ रहा था। तो कैमरे और मोदी जी की कहानी जो है वो दोस्तों बहुत पुरानी है। मोदी जी के कई विरोधी उन्हें कैमरा जीवी भी कहते हैं। एक और वीडियो आपको याद होगा जिसमें मोदी जी एसपीजी के कमांडो को डांट लगाते हुए दिखते हैं, क्योंकि वो उनके और कैमरे के बीच में आ गया था। दरअसल एसपीजी कमांडो मोदी जी के हाथों से गुलदस्ते ले रहा था, लेकिन तभी वो कैमरे के सामने आ गया और फिर जो हुआ उसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अभी कुछ ही दिन पहले पीएम मोदी दिल्ली के प्रगति मैदान में टनल का उद्घाटन करने गए थे। उद्घाटन करते वक्त पीएम मोदी अचानक वहां से कचरा उठाने लगे, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। कई यूजर ने इस पर प्रतिक्रिया सामने रखते हुए कहा कि मोदी जी की हाई प्रोफ़ाइल सुरक्षा के बीच परिंदा भी पर नहीं मार सकता तो ये कचरा कहाँ से आ गया? आप खुद ही सोचिए कि एक देश का प्रधानमंत्री जिस जगह जा रहा है, जिस जगह किसी अगर टनल का उद्घाटन करने जा रहा है या किसी भी समारोह में जा रहा है तो क्या वहाँ पे साफ़ सफ़ाई नहीं होती? क्या वहाँ पे सुरक्षा के, सुरक्षा का ध्यान नहीं रखा जाता? अगर रखा जाता है तो वहाँ पर क्या कचरा छोड़ दिया गया था? ये सब छोड़िए। सबसे अच्छा और ताज़ा उदाहरण आपको बताती हूँ। मोदी जी की माता यानी हीराबेन के सौवें जन्मदिन पर जिस तरह से मोदी जी का फ़ोटो सेशन सामने आया, वीडियो सामने आई, उससे साबित होता है कि मोदी जी को कैमरे से कितना प्यार है। कई वीडियो वायरल हुए जिसमें देखा गया कि मोदी जी गाड़ी से तब तक नहीं उतरते जब तक कैमरामैन जाकर के घर पर, घर की चौखट पर नहीं पहुँच जाता। उसके बाद तमाम फोटो वीडियो आपने देखी होगी अपनी माता जी के पैर छूते हुए या फिर कहें आप पूजा करते हुए दिखाई दिए। ये सब फोटो तस्वीरें जो थी वो अलग अलग एंगल से थी, कोई इस एंगल से थी, कोई इस एंगल से थी, कोई सामने से थी, कोई बैक से थी। तो ये सब जो कैमरे का था ये अलग अलग एंगल था जिसकी फोटो तस्वीरें खूब वायरल भी हुई। दोस्तों, फोटो सेशन कराना अच्छी बात है, फोटो खिंचवाना सबको अच्छा लगता है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, कोई बुरा काम नहीं है। लेकिन जब देश में युवा सड़कों पर अपने भविष्य के लिए गर्मी में, धूप में प्रदर्शन कर रहे हों और ये प्रदर्शन हिंसक हो जाए, उस वक्त आप फोटो सेशन करने में व्यस्त हो तो सवाल खड़े होते हैं। सवाल खड़े होते हैं कि क्या आप इन सब चीज़ों से वाकिफ नहीं हैं? क्या आप युवाओं के प्रति कोई सम्मान या कोई संवेदना नहीं रखते हैं? ये सब सवाल खड़े होते हैं। मोदी जी के इस नए वीडियो में वो क्या कर रहे हैं, किस लिए शख्स को पीछे हटा हटने के लिए कह रहे हैं, उसको पीछे हटा रहे हैं, इन सब पर आपकी क्या राय है, आपका क्या सोचना है, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इसके साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि जैसे ही हम कोई खबर डालें, कोई वीडियो डालें, उसका नोटिफिकेशन सीधा आप तक पहुंच सके।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।